Hello students, KVS interview librarian Galaxy Axis है ना? दोस्तों, इसका सीधा सीधा मतलब यह है कि हिंदुस्तान में 355 पोस्ट के लिए बहुत सारे कैंडिडेट अप्लाई कर रहे हैं, इंटरव्यू में जा रहे हैं। ऐसे में Galaxy Axis Coaching Point के पास रोजाना 20 से 25 कॉल्स सिर्फ इस पोस्ट को लेकर आ रही हैं। कंफ्यूजन है, सर इंटरव्यू कैसा होगा, सर पैनल किस तरह के क्वेश्चंस करेगा, सर क्या वहां पर डेमो टीचिंग होगा, सर क्या एक लाइब्रेरियन क्लास में पढ़ाने भी जाएगा। तो चलिए जानते हैं कुछ इन सभी सवालों के एक मिनट में जवाब जानते हैं और देखते हैं कि किस तरीके से लाइब्रेरियन का इंटरव्यू आप घर बैठे बिना किसी क्लासरूम में जाए भी क्रैक कर सकते हो। अगर वहां दिक्कत आ रही है फिर तो Galaxy Axis है ना। चलिए मैं आपको कुछ सिचुएशंस बता रहा हूं। जैसे देखो, लाइब्रेरियन के लिए सबसे पहले जब आप इंटरव्यू पैनल में जाएंगे, आप इंटरव्यू पैनल में जब आप जा रहे हैं यहां पर, तो पैनल के बाद पास जब आप चल के जाएंगे, ये गए आप, तो पैनल आपको बिठाएगा, बैठिए, और आपसे पर्सनल इंटरव्यू की बात करता है सबसे पहले कि अपने बारे में कुछ बताइए, आपका नाम क्या है। सबसे पहले अपने बारे में बताइए, आपका नाम पूछेगा नहीं, आपको बताना होता है ये चार चीजें कि मेरा नाम ये है, मैं वहां से बिलोंग करता हूं, आपका एड्रेस जहां से आप आते हैं, मेरी हायर क्वालिफिकेशन ये है और मेरी फैमिली में ये ये है और मुझे ये ये चीजें अच्छी लगती हैं। ये कुछ बातें आप अपने पर्सनल इंटरव्यू में सदैव तरीके से और सही शब्दों में जचा के रखेंगे। दूसरा, दूसरा पॉइंट, आपसे लाइब्रेरी से जुड़ी हुई कुछ बातें इंटरव्यूअर जैसे आप अपना पर्सनल इंटरव्यू खत्म करते हैं, अपनी पर्सनल जानकारी यहां एक नंबर पे खत्म करते हैं, तो दोबारा से फिर वो आपसे सवाल पूछेगा, ओके आप लाइब्रेरियन के लिए आए हैं तो आपके पास ये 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 सिचुएशंस हैं, आप लाइब्रेरियन क्यों बनना चाहते हैं, लाइब्रेरियन KVS में ही क्यों बनना चाहते हैं, अब आपकी पोस्टिंग कहीं बाहर हो गई तो आप घर के परिवार से छोड़कर कैसे वहां जाएंगे, उसके बारे में आपकी क्या प्लानिंग है, आपके परिवार में इतने सारे लोगों को छोड़कर आप उस परिवार को ऐसे ही छोड़ के कैसे चले जाएंगे, अगर आपको कहीं दूसरी जगह नौकरी मिल जाती है तो क्या आप KVS की लाइब्रेरियन की नौकरी छोड़ देंगे? ऐसी कुछ सिचुएशन है जो लाइब्रेरी से जुड़ी हुई बातें आपसे पूछ सकता है। साथ के साथ एक लाइब्रेरी में मैनेजमेंट से जुड़ी हुई कुछ सवाल आपसे जरूर पूछे जाएंगे कि बुक्स का प्रबंधन कैसे करेंगे, कैटलॉग कैसे बनाएंगे, बुक इशू कैसे करेंगे, कोई बच्चा बुक ले गया और वो नहीं लौटा पा रहा है, बुक गुम हो गई, ऐसे में आपका एक्शन प्लान क्या होगा, बुक फट गई है तो उसके बारे में आप कैसे जो है प्रबंध करेंगे, बुकों को खराब होने से, चूहों के काटने से या दीमक लगने से बचाने के लिए आपके पास क्या स्टेप रहेंगे। तो कुछ जिम्मेदारी भरी बात यहां लाइब्रेरी की आपसे जरूर पूछी जाएगी। फिर आपसे बात आ जाती है तीसरे नंबर पर डेमो टीचिंग की। मैंने यहां पर एक क्वेश्चन मार्क लगाया हुआ है और बच्चे सवाल पूछते हैं, क्या सर, क्या पैनल वहां पर आपसे पढ़वा कर देखेगा? तो मैं आपको बता दूं, कुछ भी संभव हो सकता है भैया, क्योंकि एक जो लाइब्रेरियन है उसकी रिप्लेसमेंट या अरेंजमेंट में ड्यूटी लग सकती है। कोई क्लास टीचर नहीं आया है, मैथ्स टीचर नहीं आया है टेंथ क्लास का, तो कोई और दूसरा टीचर अवेलेबल नहीं है, तो ऐसे में लाइब्रेरियन साहब को कहा जा सकता है कि श्रीमान जी आप टेंथ क्लास को एक घंटे के लिए संभाल लीजिए। ऐसे में आप उस कक्षा में चले गए तो आपका एक्शन प्लान क्या होगा, बच्चों को आप क्या पढ़ाएंगे एक घंटे में, किस तरह की जानकारी देंगे। ऐसे में आपके पास कुछ सवालों के जवाब हो सकते हैं कि मैं सर एसएस के बारे में कुछ बता सकता हूं, मैं देशभक्ति की बात कर सकता हूं, मैं किताबों की इंपॉर्टेंस बच्चों को बता सकता हूं, मैं कोई कहानी सुना सकता हूं, मैं कोई किस्सा सुना सकता हूं, मेरा मैथ्स ठीक है, मैं कुछ मैथ्स आपको उनको पढ़ा सकता हूं। फिर इस तरह की सिचुएशन आपसे डेमो टीच करके कहा जा सकता है, चलिए कि इन केस आप टेंथ क्लास में है और आपको मैथ्स का कोई टॉपिक पढ़ाना पड़ जाए, अब्सेंस ऑफ द टीचर, तब आप कैसे अपना टॉपिक शुरू करेंगे, कैसे परिचय देंगे। ये संभावना है, लेकिन फिर भी ये सवाल के घेरे में आती है। अगर आप लाइब्रेरियन की तैयारी कर रहे हैं तो मैं आपको एक पर्सनल सुझाव दे रहा हूं, आप कहीं डेमो टीच करके जरूर देखें। आप एक घर में बोर्ड ले आए, उस पर पढ़ा के देख सकते हैं, आप किसी स्कूल में जाके पढ़ा के देख सकते हैं। फिर आपकी सिचुएशंस जो लाइब्रेरी में हो सकती हैं उन पर सवाल उठेंगे और आपका पेशेंस और आपके लॉजिक्स की जांच होगी। पूछा जाएगा कि अगर आपकी लाइब्रेरी में कोई उद्दंड बालक आ गया तो आप और शोर बहुत कर रहा है, चूंकि लाइब्रेरी एक पीसफुल एनवायरनमेंट के लिए जानी जाती है, ऐसे में आपका एक्शन प्लान क्या होगा। काफी सारे स्टूडेंट्स बुक ले गए हैं, वापस नहीं कर रहे हैं, ऐसे में आप क्या करेंगे? आपको बुक्स को प्रमोट करने के लिए बच्चों में किस तरीके से एक्शन प्लान बनाएंगे? आपको बुक, बुक फेयर लगवाना है स्कूल में, बाहर के किसी एजेंसी से, कंपनी से टाइप करके, बुक जो है पब्लिकेशन से टाइप करके कैसे आप जो है बुक फेयर ऑर्गेनाइज करेंगे।
बुक फट गई है तो कैसे उस बुक को रिपेयर करेंगे, कैसे उनकी जिल्द चढ़ाएंगे। आपसे हो सकता है कि बुक पर जिल्द चढ़वा के देख लिया जाए। ये सिचुएशंस लाइब्रेरी से जुड़ी हो सकती हैं। तो दोस्तों ये सारी बातें, कम से कम ये चार पॉइंट आपके दिमाग में रहने चाहिए यदि आप लाइब्रेरियन का इंटरव्यू देने चाह रहे हैं। अब अगर आपको लग रहा है कि हमें इंटरव्यू देना नहीं आ रहा है, हमें नहीं पता है लाइब्रेरी के बारे में, हम नहीं जानते कि डेमो टीच कैसे करना है या कैसे सिचुएशन पर रिएक्शन देना है, हम नहीं बता सकते हम kvs क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं, हम नहीं बता सकते कि अगर घर से बाहर जाएंगे तो हमारे घर का क्या होगा, इस पर क्या जवाब देना है, हमें नहीं पता कि एक लाइब्रेरियन को क्लास में जाके किस तरह से रिएक्ट करना है। तो इन सभी सवालों के जवाब के लिए हम Galaxy Axis Coaching Point है ना, आप सीधे चले आइएगा कहां? यहां Galaxy Axis Coaching Point, Subhash Chowk, Sonipat, Haryana में पाया जाता है और ये हमारे कॉन्टैक्ट नंबर। दोस्तों अगर आप सच में नर्वस हैं और आप इस सुनहरे अवसर को नहीं गंवाना चाहते, ये लाइब्रेरियन की नौकरी हाथ में आई हुई है और आप जरा सा भी रिस्क नहीं लेना चाहते कि, कि मैं नर्वस हो रहा हूं, मैं इसका जवाब नहीं मिल रहा, तो आप सीधे चले आइएगा कहां? Galaxy Axis Coaching Point, Subhash Chowk, Sonipat, और ये हमारा होता है कॉन्टैक्ट नंबर। चलिए दोस्तों, फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप फोन कर कर भी हमें से पूछ सकते हैं, फोन पर भी हम आपको कोई ना कोई सुझाव जरूर देंगे। नमस्कार, have a nice time, bye bye and take care.